हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 7 का वार्षिक परीक्षा 2023 के लिए गणित का मॉडल पेपर 1 लेकर आए हैं। इसके बाद लगातार आपको मॉडल पेपर 2, मॉडल पेपर 3, मॉडल पेपर 4 और मॉडल पेपर 5, पांच मॉडल पेपर आपको देंगे, जहां से सभी सवाल इंपॉर्टेंट होंगे, सिलेक्टेड होंगे, अच्छे लेवल के सवाल होंगे और आपके एग्जाम में पूछे जाने योग्य होंगे। तो सभी वीडियो देखना जरूरी है। इसके लिए जरूरी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए आपके स्क्रीन पर जो आ चुका है वो क्या कह रहा है कि निम्न पदों का संख्यात्मक गुणांक लिखिए। संख्यात्मक गुणांक का मतलब होता है कि जो पद आपको दिया गया है उस पद के साथ कौन सी संख्या जो है गुना के रूप में है। अगर आप देखो क्वेश्चन नंबर ए में आपसे कह रहा है कि माइनस टू एक्स एक्स पे पावर क्यूब है, कह रहा है यानी कि ये जो पद आपको दिया है इसमें कौन सी संख्या गुना के रूप में है, तो आप देखोगे माइनस दो जो है वो एक्स के साथ गुना के रूप में है, क्योंकि अगर आप माइनस दो को गुना कर दो एक्स क्यूब के साथ तो आप इसको लिख सकते हो माइनस टू का एक्स पे पावर क्यूब ये लिखा जाएगा। तो इसके साथ कौन सी संख्या गुना हुआ है, तो माइनस दो गुना हुआ है, इसलिए हमने माइनस दो लिखा। ठीक है, समझ में आ गया आप लग, आप सभी को। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर आपसे कह रहा है कि तेरह x square y square plus z square y square z square, इसके साथ कौन सी संख्या गुना के रूप में है, तो तेरह है। कौन सा नंबर है, तेरह गुना के रूप में। अगर हम माइनस सेवन एल एम की बात करें तो इसमें माइनस सेवन गुना के रूप में है, और चार बटा पाँच एक्स वाई जेड की बात करें तो चार बटा पाँच जो है वो गुना के रूप में आपको यहाँ पे संख्यात्मक मान मिल जाएगा। ठीक है, इस तरह से अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए सभी के संख्यात्मक मान कौन सी संख्या गुना के रूप में है, तो आपको इसी प्रकार से आंसर करना है। अगला सवाल देखिए क्या है, बताएं कि इनमें से कौन समीकरण है। तो देखिए समीकरण की पहचान करने के लिए हम आपको ट्रिक बता देते हैं। सिंपल सा बात है, जब कोई भी समीकरण होता है तो उसका आंसर इक्वल टू यानी बराबर जीरो होना चाहिए। ठीक है, अगर बराबर दे करके जीरो लिख दे या बराबर दे करके कोई नंबर दे दे, बराबर का निशान होना चाहिए। अगर बराबर का निशान है तो वो समीकरण है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बराबर का निशान किसमें दिख रहा है, केवल और केवल ऑप्शन ए में दिख रहा है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को। अब आते हैं अगले सवाल पे। अगले सवाल में कह रहा है कि x माइनस फाइव बराबर सेवन में x का मान क्या होगा। तो x माइनस फाइव बराबर सेवन में हमें x का मान बताना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे x लिखोगे ना, तो यहाँ पर होगा क्या कि सात है और ये माइनस पाँच उधर जाकर के प्लस पाँच में तब्दील हो जाएगा, यानी बदल जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा सात में पाँच आप जोड़ दो तो सात और पाँच कितना हो गया बारह, यानी यहाँ पे x का मान आपको बारह मिल जाएगा। देखो बच्चों, एग्जाम में होगा क्या कि अगर आप एग्जाम देने जा रहे हो तो वहां पर एग्जाम पेपर में ऐसा नहीं कि आपको हूबहू क्वेश्चन मिलेगा, हमने जो सवाल आपको बताया एकदम सेम टू सेम आ जाएगा, ऐसा नहीं। यहाँ पे नंबर छह हो सकता है, यहाँ पे आठ हो सकता है। तो आपको देखना है अप्रोच क्या है, हम लोग बनाएंगे किस तरीका से, इसको सीख के जाना है। ठीक है, ताकि आप लोगों का सवाल वहां पे चेंज भी हो जाए तो आप लोग उसको बना कर आओ, ठीक है। इसका मतलब ये थोड़ी ना होता है कि पूरा हंड्रेड परसेंट आपका सेम टू सेम ही आता है, ऐसा नहीं होता है। क्वेश्चन वही रहेगा, बनाने का तरीका वही रहेगा, नंबर इधर उधर हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अब अगले सवाल पे। नेक्स्ट सवाल में हमसे कह रहा है कि यदि दो कोणों की माप का योगफल 90 डिग्री हो तो वह कोण क्या होगा? पूरक होगा, समकोण होगा, संपूरक होगा या फिर अधिक कोण होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पूरक हो जाएगा। याद कर लीजिएगा कि दो कोणों की माप का योगफल यदि 90 डिग्री हो तो उसका जो आंसर होता है वो पूरक कोण होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है हमारा, यदि दो कोणों की मापों का योगफल 180 हो तो वह कोण क्या होगा? तो वह कोण हो जाएगा आपका संपूरक, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब यहाँ पे याद रखिएगा, एक है पूरक एक है संपूरक। तो 90 डिग्री और 180 डिग्री में जो छोटा होता है वो पूरक हो गया, जो बड़ा होगा वो संपूरक होगा। तो सुनने में भी आपको लगेगा संपूरक बड़ा है, तो यानी 180 वाला का बात कर रहा है। अगर 100 हटा दीजिएगा पूरक हो जाएगा, तो ये छोटा वाला बात कर रहा है तो ये 90 डिग्री के बारे में बात करेगा, ठीक है। तो यदि दो कोणों की मापों का योगफल 180 डिग्री हो तो वह कोण क्या हो जाएगा? वह कोण हो जाएगा आपका संपूरक कोण हो जाएगा, ठीक है। याद रखना है सभी को। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर छः में, क्वेश्चन नंबर छः में कह रहा है कि 45 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा। तो देखिए जब कभी भी आपको संपूरक कोण निकालने बोले ना, तो सोचिए 45 में ऐसा क्या जोड़ेंगे कि 180 हो जाए। संपूरक का मतलब क्या है 180, तो 45 में किसको जोड़ेंगे कि 180 होगा, तो आप 135 को जोड़ेंगे तो 180 आपका निकल कर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें कि 45 का पूरक कोण अगर आपसे पूछ ले कि इसका पूरक कोण क्या होगा, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि 45 में ऐसा क्या जोड़ेंगे कि हमारा 90 पुर जाए, तो 45 में हम 45 को जोड़ देंगे तो 90 आ जाएगा, ठीक है। तो पूरक बात करें तो 90 पहचानना है, संपूरक की बात करें तो समझ जाना है कि 180 के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर आठ में करा है एक त्रिभुज की कितनी भुजाएं होती है। तो एक कोई भी त्रिभुज होगा, देखो यहाँ पे थ्री लग गया यानी तीन लग गया, तो त्रिभुज की हमेशा तीन तीन ही भुजाएं होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर हम बात करें एक त्रिभुज में कितनी माध्यिकाएं होती है, तो कितनी माध्यिकाएं होती है आपको बताना है, तो त्रिभुज की माध्यिकाएं भी कितनी होगी, तीन हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अब अगला सवाल देखो क्या कह रहा है कि त्रिभुज की तीन कोणों का योग कितना होता है, यानी कोई भी त्रिभुज है उसका तीन कोण होगा, जैसे ये त्रिभुज होता है, ठीक है, ऐसे हम लोग त्रिभुज बनाते हैं, तो एक एक कोण यहाँ हो गया, एक कोण यहाँ हो गया और एक कोण यहाँ हो गया, तो इसके बाद त्रिभुज के कितने कोण बने, तीन कोण बने। तो इन तीनों कोणों को जब आपस में आप जोड़िएगा तो उसका योगफल कितना होने वाला है, तो उसका जो योगफल होगा वो हो जाएगा 180 डिग्री, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 में आपसे कह रहा है कि ए बी एक सरल रेखा है, यदि ए ओ सी 70 डिग्री और B O C X degree है तो एक्स का मान आपको बताना है। तो आपको यहाँ पे देखिए एक सरल रेखा दे दिया गया है, ठीक है, तो यहाँ पर x है, यहाँ पे 70 है, तो आपको इस x का वैल्यू आपको बताना है कि यहाँ पर कितना होने वाला है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहली बात आप लोगों को पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए कि कोई भी एक सरल रेखा होती है ना, ये जो सरल रेखा है तो यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल बनता है वो 180 डिग्री बनता है।
अब हमें ये बताइए कि अगर ये 70 को और ये x को दोनों को मिला दें तो कितना हो जाएगा, 180 के बराबर हो जाएगा। तो यहीं पर हमने लिखा है कोण AOC, कोण AOC और ये हो जाएगा कोण BOC, यानी कि यहाँ से यहाँ, तो दोनों को मिलाकर कितना होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए AOC का जो वैल्यू आपको दिया है वो 70, तो आप यहाँ पे 70 रख दो। उसके बाद BOC का जो वैल्यू है वो x डिग्री हो गया, तो यहाँ पे आप x डिग्री रख सकते हो। तो यहाँ पर आप देखो अगर हमें x का मान निकालना है तो 70 को उस तरफ ले जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, 70 को उधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। और जैसे ही आप 180 को 70 माइनस करोगे 110 डिग्री आ जाएगा। तो यहाँ पे आप इसको लिख सकते हो, या तो कोण x लिखो या तो x बराबर आप लिख सकते हो x डिग्री बराबर कितना आ गया 110 डिग्री, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो के लिए हमने 100 लाइक का टारगेट रखा है, तो प्लीज़ आप लोग एक लाइक कर दो ताकि आपके लिए सेकंड वीडियो जल्द से जल्द बनाया जाए, ताकि आपकी एग्जाम में हेल्प हो पाए। और हाँ, आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जरूर जुड़ जाओ। आप हमारे व्हाट्सअप पे अगर मैसेज करोगे ना तो आपको लिंक मिलेगा nine seven nine eight zero five four zero one zero पे जैसे ही आप मैसेज करोगे आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपने व्हाट्सअप ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हो, या नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए है, वहाँ जाकर के भी आप लोग ज्वाइन हो जाइए, ठीक है, ताकि आने वाले क्लास, जैसे कि आप क्लास एट में जाओगे तो उसके भी एग्जाम की तैयारी आप लोगों की अच्छी से हो पाए, ठीक है। तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। देखिए वहाँ पे ब्लैक कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा, उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद उसको आपको ऑल दिखेगा, ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा घंटी के आइकन को प्रेस करके, ठीक है। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.